Hello everyone, how are you all doing? I hope all of you are doing great. So, आज की वीडियो में हम Class 2 सारंगी पाठ्थे पुस्तक की पार्ट 3 माला की चांदी की पायल इस पार्ट की वॉक्शिट को सॉल्व करेंगे. इस पार्ट की वीडियो हम अल्रेडी कवर कर चुके हैं, अगर आपने वे वीडियो नहीं देखी हैं, तो डिस्क्रिप्शन वॉक्स में उसका लिंक है, पहले आप उस वीडियो को देखिए, तो आपके पार्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा, इसके बाद इसकी वॉक्श प्रशनों को देखते हैं, तो पहला प्रशन है, माला सभी को क्यों डराती होगी, इसका उतर आपको अपने हिसाब से देना है, मैंने इसका उतर दिया है, माला को सब को डराने में आनंद आता होगा, इसलिए माला सभी को डराती होगी, इसको पायल की आवाज करके, शोर कर कि सबको डरा के अच्छा लगता होगा अगला प्रश्न है माला से सभी क्यों डर जाते होंगे माला जब डराती है तो सभी उससे क्यों डर जाते होंगे इसका उतर मैंने लिखा है माला अचानक से पायल की आवाज करती है और चूर से शूर मचाती है इसलिए माला से सभी डर जाते होगे, क्योंकि अचानक से कोई आवाज आये तो हम ढर जाते हैं, Gueye, आपको अपनाâte बताना है कि आपको क्यों लगता है कि मौला से सभी दर जाते होगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, पायल उतारने की अतिरिक्त, अचाम और क्या कर सकती थी, जैसा कि हमने पाट म पहन देती है तो उससे कोई नहीं डरता है, सब को पता चल जाता है कि माला आ रही है, ठीक, तो फिर माला ने पायल ही उतार कर रख दी, क्योंकि उससे कोई डर नहीं रहा था, तो पायल उतारने के अतिरिक्त, अतिरिक्त मतलब अलावा, पायल उतारने के अलावा और माला क्य नहीं हो पाती जैसा कि हमने देखा था पार्ट में कि पायल में छोटे-छोटे घुंगरू हैं जो चलने पर आवाज करते हैं अगर माला पायल को निकालने की बजाए उन घुंगरूं को निकाल देती तो पायल चलते वक्त आवाज नहीं करती और माला पायल को पहन सकती थी तो यह मेरा उत्तर है, आप बताईए कि आप क्या सोचते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं, मा ने माला को पायल क्यूँ नीजी होगी? पार्ट पे हमने देखा था, मा ने माला को पायल ला कर दी, ऐसा क्यों किया गया होगा? तो उत्तर है मा ने माला को पायल इसलिए दी होगी कि जब माला चले तो पायल की आवाज से सबको पता चल जाए कि वे आ रही है और वे किसी को डरा ना पाए जैसा कि हमने देखा था माला सबको डराती थी तो माने इसी लिए पायल दी थी कि जब वे चलेगी तो आवाज होने पर सबको पता चल जाएगा कि माला आ रही है और उससे कोई डरेगा नहीं इसके साथ हमने बातचित के लिए सबी प्रशनों को हल कर लिया है अब हम अगले भाग को देखते हैं यहाँ पर दिया गया है लिखिए और इसमें कुछ प्रशन है एक एक करके हम इन सबी प्रशनों को देख लेते हैं तो पहला प्रशन है माला की माने उसे क्या दिया तो इस प्रश्न है माला ने पायल क्यों उतार दी यहां पर हमें चार वाक्य दिये गए हैं हमें इन में से सही उत्तर चुनना है कि माला ने आखिर पायल क्यों उतार दी थी पहला है पायल माला को चुप रही थी इसले माला ने पायल उतार दी दूसरा है पायल से सभी को माला के आने का पता चल जाता था तीसरा वाक्य है पायल की आवाज से सभी को बहुत मज़ा आता था चौथा वाक्य है एक पायल हो गई थी और बस एक ही पायल रह गई थी इसलिए माला ने पायल को उतार दिया तो इसका सही उत्तर है दूसरा वाक्य कि पायल से सभी को माला के आने का पत चल जाता था इसलिए माला ने पायल को उतार दिया था बाकी के सभी जो वाक्य है वह सही उतर नहीं है तो यहां हम सही का चिन लगा देंगे अगला देखते हैं इन ध्वनियों को सुनकर उन्हें शब्दों में लिखने का प्रयाज कीजिए अब हमें यहां कुछ ध्वनिया तो हमें लिखना है तो सबसे पहले हमें यहां दी है गंती ही जब घंती बसती है तो उसकी थ्वनिया आती आवाज लगी, आपको बताना है आपको क्या आवाज सुनाई दी, अब हम अगला देख लेते हैं, यहाँ पर है पायल की ध्वनी, जब हम चलते हैं, तो पायल की कैसी ध्वनी आती है, चलिए सुनते हैं, ठीक है, तो पायल की जो ध्वनी है, मुझे जो सुनाई दिया, छन, तो क्या लिखेंगे यां? छ न चन अब हम अगला देखते हैं शंक की थोणि इसकी आवाज को सुनते हैं तो शंक की थोणि जो मुझे सुनाई दी इसमें है कू तो हम यां क्या लिखेंगे? कू ओकी अब next देख लेते हैं दमरू की थोणि चलिए सुनते हैं तो डम रूख की धोनी मुझे सुनाई दी डम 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 तो हम यहां क्या लिखेंगे डम डम इसके साथ हमने ये वाला प्रशन भी कर लिया है अगला देखते हैं माला किस-किस को डर आ रहे थी हमने ये पार्ट बहुत अच्छे से पढ़ा है मैं आपको एक बर और बोलती हूँ इसकी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है एक बार जाकर आप उस वीडियो को जरूर देखें उसके बाद ये पार्ट आपको आसान लगेगा और वक्षिट भी सॉल्व करने में आसान लगे तो माला किस-किस को डरा रही थी इसका उत्तर है माला बिल्ली को, नानी को, अपने छोटे भाई को और डाकिये को डराती है ठीक है? तो हमने ये पुतर भी कर लिया अगला प्रश्न है विराम चिनि का सही प्रयोग करते हुए नीचे दिये वाकियों और अपनी कापी में लिखिए तो विराम चिनि क्या होता है students? विराम चिनि का मतलब होता है जब हम कोई वाक्य बोलते हैं और नया वाक्य शुरूद करते्यthe तो इन दोनों के बीच में जब हम थोड़ी देर रुखते हैं, वहाँ पर जिन चिनों का प्रयोग किया जाता है, उन्हें हम विराम चिन कहते हैं, चलिए देखते हैं, तो विराम चिन बहुत सारे तरीके के होते हैं, यहाँ पर हम दो विराम चिनों के बारे में पढ़ने वा तो आप देख सकते हैं, प्रश्नवाचक विराम चिन इस तरीके से दिखता है, अब अगला है, फून विराम, फून मतलब complete, हमने कोई वाकय कम्प्लीट कर लिया है, कोई सेंटेंस कम्प्लीट कर लिया है, उसके बाद जो चिन लगाया जाता है, उसको हम फून विराम कहते है और वे कैसा दिखता है तो वे ऐसा दिखता है तो चलिए ये दो वाक्य जो दिये गए हैं क्या माला को नई पायल मिली और दूसरा है माला पायल पहन कर पूरे घर में खुमने लगी तो हम इसको कैसे करेंगे देखते हैं क्या माला को नई पायल मिली तो क्या हम कब लगाते है जब हम कोई प्रश्न पूछते हैं तो पहला जो वाक्य है क्योंकि इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है तो यहां पर हम प्रश्न वाचक विराम चिन लगाएंगे दूसरा वाक्य है, माला पायल पेहन कर फूरे घर में घूमने लगी, तो ये साधारन वाक्य है, इसमें कोई प्रश्ष नहीं पूछा गया है, यह वाक्य कम्प्लीट हो गया है, पून हो गया है, यहाँ पर पून विराम चिन हम लगाएंगी, ठीक है, तो इस तरीके से दो च इसको आप एक दो बार और देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा चलिए अब हम अगला भाग देख लेते हैं अगले भाग में हमें कहा गया है आओ बूझे पहेली यहाँ पर कहा है माला की चांदी की पायल खो गई है यहाँ पर एक पहेली दिये कि माला की चांदी की पायल बनानी है रेखा खीच कर शब्दों को जोड़ना है ठीक है जैसे कि हमें यहाँ माला शब्द को जोड़कर दिया हुआ है मा ये रहा और ला ये रान एक चिन लगा कर दोनों को जोड़ा गया है ऐसे ही अगला शब्द है की तो ये रहा की हमारा अब अगल की तो यह रहा की तो हमने क्या क्या बना लिया माला की चांदी की अब हमें बनाना है पायल तो पा कहां है यह रहा पा इसको हम य से जोड़ेंगे य और फिर ल से जोड़ेंगे तो यह रहा हमारा ल क्या बन गया पायल इस तरीके से हमने माला की चांदी की पायल पहली जो थी उसको हल कर लिया है तो हमने इस पार्ट के सभी प्रशनों को हल कर लिया है इस पार्ट की वीडियो और बाकी की सभी पार्टों की लिंक मैंने दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दी है आप सभी पार्टों को जाकर अच्छे से देख सकते हैं, so I hope all of you have understood this chapter, thank you so much for watching, if you like the video please share it and subscribe the channel for more such videos